इस गणेश चतुर्थी मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ सिर्फ तीन चीज़ों से बनने वाली Coconut Modak की रेसिपी, वो भी बिना किसी मोल्ड के। अगर हमारे पास Modak मोल्ड ना हो तो हम उससे भी ज़्यादा सुंदर शेप अपनी हाथों से ही दे सकते हैं। इस वीडियो में मैं आप सबको सिखाने वाली हूँ कि बिना मोल्ड के हम अपनी हाथों से ही मोल्ड से भी ज़्यादा सुंदर शेप कैसे दे सकते हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो के एंड तक बने रहें।
Hi everyone, welcome to my channel. Friends, अगर मेरी रेसिपीज़ आप सबको अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लें और subscribe करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लें ताकि मेरे जितने भी न्यू रेसिपीज़ आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी।
Coconut Modak बनाने के लिए हम यहाँ पे लेंगे dry coconut powder 150 gram, sweetened condensed milk 150 gram. यहाँ पे मैंने होममेड कंडेंस्ड मिल्क यूज़ किए हैं। अगर आपको भी उसकी रेसिपी चाहिए तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। और उसके साथ हम लेंगे Milk 250 ml। Modak बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई या फिर पैन लेंगे और उसमें हम डालेंगे वन टेबलस्पून देसी घी। फिर एक बार इस तरीके से हम देसी घी को कढ़ाई में अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे ड्राई कोकोनट पाउडर। और यहाँ पे आप ध्यान दें कि ड्राई कोकोनट पाउडर जो है वो थोड़ा बारीक ही लें। फिर उसके बाद हम गैस ऑन करेंगे और लगातार चलाते हुए इसे हम लो फ्लेम पे तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे कोकोनट पाउडर को हमें बिल्कुल लगातार ही चलाते रहना है, क्योंकि अगर हम इसे नहीं चलाएंगे तो नीचे से इसकी जो कलर है वो चेंज होने लगेगी, जो कि हमें बिल्कुल भी Modak बनाने के लिए नहीं चाहिए। तो प्लीज़ आप इसे इस तरीके से कंटिन्यू ही चलाते रहें और फ्लेम को यहाँ पे लो ही रखें। फ्लेम को बिल्कुल भी मीडियम या फिर हाई नहीं करें, नहीं तो तुरंत ही हमारा जो कोकोनट है उसका जो कलर है वो चेंज होने लगेगा। कोकोनट को फ्राई करते हुए हमें तीन से चार मिनट हो गए हैं। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे 250 ml milk. और मिल्क ऐड करने के बाद हम इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे 150 ग्राम कंडेंस्ड मिल्क। कंडेंस्ड मिल्क जो है हमारा वो ऑलरेडी मीठा होता है, तो इसकी वजह से हमें यहाँ पे शुगर ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर हम इस तरीके से इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे हम फ्लेम को हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसमें एक बॉईल आने देंगे और फिर जैसे ही इसमें एक बॉईल आ जाए तो फिर से हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और फिर मीडियम फ्लेम पर लगातार इसे हम इस तरीके से चलाते रहेंगे जब तक कि ये बिल्कुल ड्राई ना हो जाए और हमारा जो कोकोनट है वो अच्छे से कुक ना हो जाए। आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ी सी इलायची पाउडर और थोड़ी सी कटी हुई ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे ऐड नहीं की है, मैंने बिल्कुल प्लेन बनाया है। ये प्लेन भी बहुत ही टेस्टी लगती है।
अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो कोकोनट का मिक्सचर है वो पहले से काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो चुका है और लेकिन अभी इसे हमें और भी ड्राई करना है, तो इसे हमें इसी तरीके से लगातार चलाते रहेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे हम ड्राई होने देंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो कोकोनट मिक्सचर है वो काफ़ी अच्छे से ड्राई हो चुका है और ये जो मिक्सचर है वो पैन से भी अलग हो गया है, मीन्स ये अब पैन में चिपक नहीं रहा है। तो इस स्टेज पे आप समझ जाए कि आपका जो मिक्सचर है वो पूरी तरह से रेडी हो चुका है। और यहाँ पे हमें मिल्क को सुखाने में, मीन्स ड्राई करने में कोकोनट को हमें आठ से दस मिनट लग गए हैं मीडियम फ्लेम पे। और फिर यहाँ पे हम इसे थोड़ा सा चेक भी कर लेंगे। तो चेक करने के लिए हम इस तरीके से हाथ पे थोड़ा सा उठाएंगे मिक्सचर को और इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद हम इस तरीके से इसकी बॉल बना के देखेंगे। अगर ये स्मूथ सी बॉल बन जाए बिना हमारे हाथों में चिपके हुए तो आप समझ जाए कि हमारा जो मिक्सचर है वो रेडी है। और अगर ये आपके हाथों पे चिपक रहा हो तो आप इसे दो से तीन मिनट के लिए और ड्राई कर लें। आप देख सकते हैं कि हमारा जो मिक्सचर है वो बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे हम गैस को ऑफ़ कर लेंगे और गैस को ऑफ़ करने के बाद हम इसे अलग प्लेट में निकाल लेंगे और इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे।
तीन से चार मिनट में जब हमारा मिक्सचर जो है वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो हम Modak बनाना स्टार्ट करेंगे। तो उसके लिए हम मिक्सचर जो है वो उस तरीके से थोड़ा सा हाथ पे लेंगे और हाथ पे लेने के बाद जैसा कि हम लड्डू बाइंड करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से इसे हम टाइटली थोड़ा सा बाइंड कर लेंगे। फिर दोनों हाथ की हेल्प से इसे हम राउंड शेप देंगे और राउंड शेप देने के बाद हम इसे थोड़ा सा लंबा शेप देंगे जैसा कि आप देख सकते हैं। फिर हम स्टार्ट करेंगे इसे Modak का शेप देना। तो उसके लिए हम हथेली के इस वाले पोर्शन से इस तरीके से घुमाते हुए आप देख सकते हैं कैसे मैं इसे घुमा रही हूँ। बिल्कुल उसी तरीके से हमें घुमाना है और इसे Modak का शेप देना है। आप एक बार करेंगे तो आपको ये अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमें अपने हाथ को कैसे मूव करना है। आप यहाँ पे बहुत ही ध्यान से देखिए कि कैसे मैं अपने हाथों को मूव कर रही हूँ और मूव करते हुए इसे मैं Modak, Modak के शेप में दे रही हूँ। Modak का जो शेप होता है वो नीचे से थोड़ा सा फ्लैट भी होता है, तो हमें थोड़ा सा इसे हाथों पे दबाते हुए नीचे की तरफ से बिल्कुल हल्का सा एकदम फ्लैट शेप देना है, ज़्यादा नहीं। और आप देख सकते हैं कि कैसे मैं इसे Modak का शेप दे रही हूँ। बिल्कुल आपको भी इसी तरीके से इसे शेप देना है। ये बहुत ही आसान है। फर्स्ट टाइम में आपको हो सके कि लगे कि ये थोड़ा मुश्किल है, बट एक बार आप इसे करने लगेंगे तो ये बहुत आसान लगेगा। देखिए हमारा जो प्लेन Modak है ये बन के रेडी हो चुका है और ये देखिए प्लेन भी कितना सुंदर लग रहा है। तो चलिए अब इस पर हम डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। Modak पे डिज़ाइन बनाने के लिए हम एक टूथपिक लेंगे और टूथपिक की मदद से इस तरीके से हल्के हाथों से हम हल्का सा निशान देते जाएंगे, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। नीचे हम जो है वो निशान थोड़ा गहरा लगाएंगे और जैसे जैसे हम ऊपर आएंगे उसे हम बिल्कुल हल्का करते जाएंगे, क्योंकि ऊपर का जो हमारा पोर्शन है वहाँ पे, अ, मो-, मीन्स बहुत पतला है। अगर आप ज़्यादा फोर्स करेंगे तो वो आपकी जो टॉप वाली जो लेयर है वो टूट जाएगी। तो इसीलिए हम इस, इस तरीके से हल्के हाथों से इसे प्रेस करते हुए ऊपर तक लेके जाएंगे। बस सेम प्रोसेस हमें पूरे Modak पे अपनाने हैं।
Modak का जो शेप है वो हाथ से बनाना बहुत ही आसान है। बस आप एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं तो ये आप बहुत ही फास्ट फास्ट कर लेंगे और बहुत ही जल्दी कर लेंगे और आपको बनाने में भी बहुत मज़ा आएगा। यहाँ तक कि आप मोल्ड से भी ज़्यादा सुंदर Modak आप अपने हाथों से बना सकते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। इसे बनाना कितना आसान है। आप सबको अच्छे से समझ में आए इसके लिए मैंने यहाँ पे बहुत ही धीरे धीरे Modak बनाए हैं ताकि आप सबको समझने में आसानी हो। फर्स्ट टाइम में हो सकता है कि आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो शेप देने में, बट आप एक बार इसे प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपको ये बहुत ही मज़ा आएगा बनाने में और बहुत ही फास्ट फास्ट आप बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो Modak है वो बनके रेडी हो चुका है और वो देखने में कितना भी कितना सुंदर लग रहा है बिना किसी मोल्ड के। तो नेक्स्ट टाइम से आप भी प्लीज़ इसे इस तरीके से अपने हाथों से बनाएं और अपने गन्नू महाराज को अपने हाथों से बना हुआ Modak का भोग लगाएं। तो चलिए हम एक Modak और बना लेते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। Modak बनाने के लिए सेम प्रोसेस से हम इस तरीके से थोड़ा सा जो मिक्सचर है वो अपने हाथ पे लेंगे और उसे हम लड्डू की तरह बाइंड करेंगे। यहाँ पे हमें बिल्कुल टाइटली बाइंड करना है जो हमारा मिक्सचर है। फिर उसे हम दोनों हाथ की हेल्प से बिल्कुल इसे राउंड शेप देंगे और मिस चिकना सा राउंड शेप। और राउंड शेप देने के बाद हम बिल्कुल इसे हल्का सा लंबा शेप देंगे, बिल्कुल हल्का सा, अपने दोनों हथेली की हेल्प से ही। और फिर जैसे ही ये थोड़ा सा लंबा शेप हो आ, में आ जाए तो उसके बाद हम नीचे से हल्का सा बस फ्लैट करेंगे और हम अपनी हथेली के बीच वाले पोर्शन से, जैसा कि आप देख रहे हैं, बीच वाले पोर्शन से दबाते हुए और उसे हम घुमाते हुए भी इस तरीके से Modak के शेप में देंगे। ये बहुत ही बनाना आसान है। आपको ये देख के लग रहा होगा कि ये शायद मुश्किल है, लेकिन आप बना एक बार प्रैक्टिस करते ही तो ये खुद ब खुद आपसे बन जाएगा। ये बहुत ही आसान होता है बनाना। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो Modak है वो कितना जल्दी बन के रेडी हो गया और ये कितना सुंदर लग रहा है। आप अगर आपको टूथपिक से डिज़ाइन नहीं बनाना है तो आप ऐसे भी इसे प्लेन भी भगवान को भोग लगा सकते हैं। ये प्लेन भी बहुत सुंदर लगता है जैसा कि आप देख रहे हैं। तो अब इस पर हम डिज़ाइन बना लेते हैं। तो डिज़ाइन बनाने के लिए हम एक टूथपिक की मदद से इस तरीके से इस पर निशान लगाना स्टार्ट करेंगे। हम हमेशा जो निशान है वो नीचे से ही स्टार्ट करेंगे। तो नीचे की तरफ हम इस तरीके से दबाते हुए उसे ऊपर लेके आएंगे और ऊपर जब आएंगे तो हम बिल्कुल हल्का कर देंगे निशान को लगाना। इस तरीके से दबाएंगे और ऊपर आते हुए हम टूथपिक से जो निशान लगा वो बिल्कुल हल्का कर देंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। बस यही सेम प्रोसेस जो है हमें पूरे जो हमारा Modak है उस पर अपनाना है। और Modak बनाने के बाद आपको लगे कि थोड़ा सा शेप जो है ये इधर उधर हो गया है तो वो फिर आप निशान देने के बाद उसके हल्के हाथों से आप उसे ठीक कर सकते हैं।
देखिए हमारा ये वाला भी डिज़ाइन बनके रेडी हो चुका है और ये देखने में कितना सुंदर लग रहा है बिना किसी मोल्ड के हाथों से ही। तो नेक्स्ट टाइम आप भी इसे अपने घर पे ज़रूर से ट्राई करें अपने हाथों से ही और अपने हाथों से बना हुआ Modak को गणपति भगवान को भोग लगाएं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारा जो Modak है वो कितना सुंदर लग रहा है और ये कोकोनट Modak जो है वो खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो बस सेम प्रोसेस से हम अपने सारे Modak को बना लेंगे। आपको जिस भी साइज़ की Modak पसंद हो आप उस साइज़ की Modak बना सकते हैं। अगर आपको बड़ी Modak पसंद है तो बड़ी Modak बना सकते हैं या फिर आप छोटे साइज़ की भी Modak बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के Modak बनाए हैं। मैंने यहाँ पे अपने सारे Modak बना के रेडी कर लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कि सारे Modak कितने अच्छे शेप में आए हैं और इसे बनाना बहुत आसान है। तो नेक्स्ट टाइम आप इसे ज़रूर से ट्राई करें। और भोग लगाने से पहले आप इसके ऊपर थोड़ा सा केसर से डेकोरेट कर सकते हैं। इससे देखने में ये काफ़ी सुंदर लगता है और इसमें जो है वो थोड़ी सी केसर की टेस्ट भी आ जाती है। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास केसर है तो आप इस तरीके से इसके ऊपर केसर लगा लें और नहीं है तो कोई बात नहीं। और फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर से बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी।
फ्रेंड्स, अगर मेरी आज की रेसिपी आप सबको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।